जय हिंद फ्रेंड्स, नमस्ते। आप देख रहे हैं samadhanstudy और गाइस ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है, आपके प्रीवियस ईयर की क्लास। और क्लास नंबर कौन सी है, चौदहवें नंबर की यह क्लास है। और मैं आपके लिए डेली ही डेली क्या करता हूँ, क्लास जो है लाता हूँ। तो आशा करता हूँ इस क्लास को लेकर आपको बेनिफिट होते होंगे और बहुत ज़्यादा इस क्लास का आपको बेनिफिट मिलने वाला है एग्जाम हॉल में। तो आप लोग जिस भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपके लिए प्रीवियस ईयर की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए आपको यह क्लास लगाना अनिवार्य है। तो चलिएगा, बातें हम लोग थोड़ी पाँच मिनट लेस्ट जो अंतिम बातें करेंगे। अभी जो है हम लोग क्वेश्चन को करते हैं। देखिएगा, पहला क्वेश्चन आपका प्रीवियस ईयर का है कि सफ़ेद क्षार मृदा को खालिस्तान के नाम से भी जाना जाता है। लवणीय मृदा आपका लवणीय क्षारीय मृदा या फिर आपका अम्ल मृदा या फिर आपका क्या होगा, क्षारीय, क्या होगा, क्षारीय, क्षारीय मृदा। चलेगा, तीन सेकंड में आपको प्रोवाइड करता हूँ, इसमें आपको आंसर सोचना है कि क्या आंसर होगा। देन उसके बाद जो है अपने मार्क्स जरूर बताना है आपने कि कितने मार्क्स जो है प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को लगाने के बाद आपको आते हैं। चलेगा, क्या आपने ऑप्शन नंबर फर्स्ट किया है क्या? क्या होगा आपका, लवणीय मृदा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट है। चलिएगा आगे चलते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा पूछा गया आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि पीले फूलों वाला वृक्ष है, पीले फूलों वाला वृक्ष कौन सा है? उपयुक्त सभी, देखिएगा एरिथ्रोना इंडिका या फिर आपका जेकांडा मिमोसिफोलिया या फिर आपका पेंटोफोरम फेरुजिनियम। तो ये जो है नए नए आपके पौधों को नाम है, इसलिए जो आपको कंफ्यूजन लग रहा होगा। बाकी सब ये क्या है आपका, आपके पढ़े टॉपिक में से ही पूछा गया है। देखिएगा इसका नाम, आ, इसका जो करेक्ट आंसर होगा option number A, option number D correct होगा। क्या होगा, डी। चलिए पेल्टोफोरम इसका करेक्ट आंसर होगा। वेरी गुड। जो क्या है आपका, एक जो है आपका पीले फूलों वाला वृक्ष है। उपयुक्त सभी मत कर देना, नहीं तो रॉन्ग हो जाएगा आपका। चलिएगा चलते आगे। इन्होंने पूछ लिया है हमसे, क्या पूछा है कि अमरूद खालिस्तान के कुल से संबंधित है। अमरूद जो है आपका खालिस्तान के कुल से संबंधित है। एनाकार्डिएसी या फिर आपका केरिकेसी या फिर आपका मर्टेसी या फिर आपका मोरेसी। तो क्या आंसर होगा आपका, option number A B C D, चार ऑप्शन आपके सामने है। तो करेक्ट आंसर क्या चूज़ किया आपने? अगर आपने चूज़ किया है ऑप्शन नंबर थर्ड तो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। तो सी वाला बच्चा वो भी होगा, करेक्ट होगा। मार्टेसी इसका करेक्ट आंसर होगा। वेरी गुड, अगर आपने मार्टेसी को चूज़ किया होगा। चलेगा आगे चलते हैं, देखिएगा कि आपका बोमेन कैप्सूल निम्न से संबंधित है, लंग्स से, लीवर से, हार्ट से या फिर किडनी से। चार ऑप्शन आपके लिए है। ओके वेरी गुड। चलेगा, क्या होगा करेक्ट आंसर की बात कर लूँ मैं तो क्या सभी बच्चे यहाँ पर किडनी आंसर कर रहे हैं क्या? जो बोमेन कैप्सूल वाला भाग होता है ये वाला, ठीक है, तो ये किडनी वाला भाग होता है जहाँ पर ब्लड का प्यूरिफिकेशन होता है, इस तरह से होता है नहीं होता, ऐसी एक नली होती है। तो ये आपका बोमेन कैप्सूल होता है।
चलिए मैंने ये आपको पढ़ा रखा है, हमारे ल-, जो लाइव क्लासेस चलती है मॉर्निंग छः बजे से, तो वहाँ पर मैंने आपको यह सब कुछ बताया है बायोलॉजी वाली क्लास में। चलेगा आगे चलते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन का स्क्रीन पर आया होगा, देखिए क्या बोल रहा है वह। अपवाह जल के संचयन के लिए ढ-, ढलाना, ढलान पर गड्ढे खोदने, सॉरी गड्ढे खोदने की को निम्न प्रकार से भी जाना जाता है। चलिए, समुच्च खाई बनाना, समुच्च टेरिस बनाना, समुच्च बंद बनाना या फिर आपका तटीय, अ, टेरेस बनाना। क्या आंसर होगा? तो देखिएगा, अगर आप सभी विद्यार्थियों ने चूज़ किया है ऑप्शन नंबर ए तो आपका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए समुच्च खाई बनाना is the right answer, option number A होगा। चलिएगा आगे चलते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा आपको। राशन का जानवर द्वारा खाली स्थान में प्राप्त भोजन की मात्रा है चौबीस घंटे या फिर सॉरी चौबीस घंटे, तीस घंटे, छः घंटे या फिर बारह घंटे। चलेगा क्या आंसर? आपको नए क्वेश्चन मिलेंगे और इसी पैटर्न पर आपको पढ़ना है, ठीक है। इसमें आपको बार बार बता बोलते रहता हूँ कि आप लोग ऐसे ही स्टडी करें, अपनी स्मार्ट स्टडी करें। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी चौबीस आवर इसका करेक्ट आंसर होगा। पढ़ते तो सभी है गाइस, बट जो है सिलेक्शन कौन लेता है? जो स्मार्ट स्टडी करता है, ठीक है, जो चुनिंदा ही चीज़ें पढ़ता है। तो आप लोग के लिए मैंने यह क्लासेस जो ला रहा हूँ वो चुनिंदा क्लासेस ही जो आपको आगे चल के बहुत बेनिफिट प्रोवाइड करने वाली है। मूली का एक प्रमुख रोग कौन सा है? चूर्णिल, आसिता या फिर इनमें से कोई नहीं, सफ़ेद किट या फिर आपका पर्ण विलगन। करेक्ट आंसर की बात कर लूँ, क्या सभी बच्चे ऑप्शन नंबर जो है सी करने वाले थे? इसका क्या होगा आपका? सफ़ेद किट इसका सही आंसर होगा। वाइट रस्ट इसका करेक्ट आंसर होगा जो आपने प्रयास कर लिया होगा। आगे चलते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या पूछा गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि एक सौम्य वक्रता वाला लंबा मोड बोर्ड एम बी जो घास से भरी कठोर मृदा में प्रयुक्त होता है क्या कहलाता है, वह आपको बताना है। चलिए, भंजक प्रकार का आपका एम बी या फिर आपका स्टैंड प्रकार का एम बी या फिर आपका सामान्य उद्देश्य की एम बी या फिर आपका स्थिर प्रकार की एम बी। देखिएगा आपसे पूछा गया था एक क्वेश्चन और इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए ही राइट आंसर होगा। क्या होगा आपका? ऑप्शन नंबर ए भंजक प्रकार का MB, option number first is a correct answer. चलिएगा चलते हैं आगे। कैल्शियम का, कैल्शियम खालिस्तान का घटक है। देखिएगा द्वितीयक वित्तीय या फिर आपका प्राथमिक वित्तीय या फिर आपका पर्णहरित या फिर आपका मध्य पट्टिका। करेक्ट आंसर जानना चाहते हैं आप लोग तो क्या होगा करेक्ट आंसर? तो ऑप्शन नंबर आपका जो होने वाला है फोर ही इसका करेक्ट आंसर है, मतलब डी वाले बिल्कुल सही होने वाले हैं जिन्होंने मध्य पट्टी का आंसर किया होगा। तो चलेगा आगे चलते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्या आपका कि दुग्ध का क्वथनांक कितना होता है, मतलब दूध का क्वथनांक सेल्सियस में आपको बताना है। 102 या फिर आपका 100 या फिर वन, आ, आ, एक सौ पाँच या फिर आपका 95 होगा। क्या होगा गाइस, देखिएगा अगर आपने चूज़ किया है 100 तो बिल्कुल सही होगा। क्या होगा 100, ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट होने वाला है। चलेगा चलते हैं आगे, नेक्स्ट देखते हैं क्या नेक्स्ट आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि आ, बछड़े को तरल दूध पिलाने की सीमा क्या होती है। शरीर के वजन का 8% भाग, शरीर के वजन का 15%, शरीर के वजन का 5% या फिर शरीर के वजन का 10%। क्या आंसर होगा करेक्ट आंसर? तो क्या आपका आंसर आ रहा है ऑप्शन नंबर, चलिए क्या होगा शरीर के वजन का 10% भाग, ऑप्शन नंबर क्या होगा डी करेक्ट होने वाला है। चलेगा तो आपने डी चूज किया होगा तो आपका करेक्ट होने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, देखिएगा पशु चा पशु चारे में न्यूनतम वसा प्रतिशत क्या होता है। 2.5 मतलब आपका ढाई परसेंट, डेढ़ परसेंट, आधा परसेंट या फिर आपका एक परसेंट। कितना परसेंट होता है? अगर आपने चूज़ किया है ऑप्शन नंबर ए तो आपका करेक्ट होगा। कितना होगा? ढाई परसेंट होता है, दो दशमलव पाँच परसेंट इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्या है आपका। नेक्स्ट इन्होंने पूछ रखा है कि प्रतिदिन आपका दुधारू पशुओं के लिए खनिज मिश्रण की आवश्यकता, आवश्यक मात्रा क्या होती है। 100 ग्राम, 10 ग्राम, 30 ग्राम, 50 ग्राम। क्या होगा करेक्ट आंसर गाइस? अगर आपने चूज़ किया है ऑप्शन नंबर डी तो आपका करेक्ट है। कितना ग्राम होगी आपका? 50 ग्राम होगी। Option number four correct answer होने वाला है। Correct answer is option number four. चलते हैं आगे, देखिएगा नेक्स्ट क्या है आपका। दुधारू मालवेशियों के लिए आवश्यक चरनी स्थान क्या होता है? 2 फीट या फिर ढाई फीट, 10 फीट, 5 फीट या फिर आपका 1 फीट। क्या करेक्ट आंसर होगा? तो आंसर होगा आपका ढाई फीट। क्या होगा? ढाई फीट ही आपका करेक्ट आंसर होगा। चलिए ऑप्शन नंबर ए वाले बिल्कुल करेक्ट है। आगे चलते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्या पूछते हैं आपसे। नेक्स्ट इन्होंने पूछा है आपसे कि आपका इम्यूनोग्लोबिन, चलिए क्या इम्यूनोग्लोबिन खाली स्थान में प्रचुर होता है? टोड दूध या फिर आपका ताज़ा दूध, मलाई रहित या फिर आपका नव स्तन्य। क्या होगा करेक्ट आंसर? तो आपका नव स्तन कोलेस्ट्रम इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? कोलेस्ट्रम। अगर आपने ऑप्शन नंबर जो है फर्स्ट ही चूज किया है तो आपका करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट देखिएगा कि मादा पंडलिंग मतलब गारा बनाना को खालिस्तान, एक खालिस्तान के रूप में भी वर्गीकृत किया जाता है। शून्य जुताई या फिर आपका द्वितीयक जुताई, प्रथम जुताई या फिर आपका रुद वर्ध दुधाई जुताई। देखिएगा करेक्ट आंसर क्या होगा अगर आपने चूज किया है, चलिए ऑप्शन नंबर क्या होगा, सेकंड इसका करेक्ट होगा, द्वितीयक जुताई इसका करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है। चलेगा चलते आगे, देखिएगा स्वदेशी हल है, तो स्वदेशी हल क्या है आपका, द्वितीयक जुताई उपकरण, उपरोक्त सभी, प्राथमिक जुताई उपकरण या फिर आपका बहुउद्देशीय उपकरण होने वाला है। करेक्ट आंसर की बात कर लूँ तो करेक्ट आंसर होने वाला है आपका बहुउद्देशीय उपकरण, ऑप्शन नंबर आपका फोर इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। चलते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा आपसे, इन्होंने पूछ रखा है आपको कोलेस्ट्रम खालिस्तान में अपूर्ण होता है, vitamin A, vitamin K, vitamin D, vitamin B twelve. B twelve में कोबाल्ट पाया जाता है, यह तो आपको पता है। चलिए, और रथ पर एक टॉपी भी आपको पता है, रथ पर एक टॉपी जो मेरी ट्रिक है। चलेगा, करेक्ट आंसर क्या होगा, तो विटामिन के वाला बिल्कुल करेक्ट है, जिन्होंने विटामिन के आंसर किया है। तो अगर आपने विटामिन के आंसर किया है तो आपका करेक्ट होने वाला है। आगे चलते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्या है। नेक्स्ट आपसे पूछा है इन्होंने कि जूते के लिए मारे का टीकाकरण शुरू किया जाता है अंडे से सूजा निकालने के एक महीने से, अंडे के सूजा निकालने के, आ, के दिन, या फिर आपका अंडे से चूजा निकलने के 24 दिन, या फिर आपका अंडे के चूजा निकलने के एक सप्ताह पश्चात। करेक्ट के आंसर की बात कर लूँ तो अंडे से चूजा निकलने के दिन, ऑप्शन नंबर आपका बी करेक्ट होने वाला है। क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा क्या पूछा आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन इन्होंने पूछ रखा है गुलदाउदी के फूल की ठंड डठल की लंबाई बढ़ाने के लिए निम्न पादप वृद्धि नियतांक का उपयोग किया जाता है। चलेगा आंसर ही मैं बता देता हूँ, और आपको क्या करना है जी ए थ्री, अब ये जी ए थ्री इसका फुल फॉर्म आपको नीचे कमेंट्स करके बताना है कि इसका फुल फॉर्म क्या होता है। ओके गाइस, चलेगा देखिएगा आगे देखते हैं नेक्स्ट क्या आपका, भंडारण के दौरान सलकंदों के अंकुरण को रोकने के लिए प्याज के क्षेत्र में निम्न पादप वृद्धि नेतांक का छिड़काव किया जाता है। जी ए थ्री या फिर आपका इथिफोन या फिर ए बी ए या फिर आपका मेलेन हाइड्रोजाइन। तो करेक्ट आंसर क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर फोर ही इसका करेक्ट आंसर होगा, मेलिक इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं, देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा आपसे। तो क्वेश्चन है आपका आईबीटी सिस्टम, मतलब आईबीटी प्रणाली आपका दुग्धशाला मतलब डेयरी प्रसंस्करण यंत्र को खालिस्तान की आपूर्ति करती है। ठंडे जल, वाष्प जल या फिर आपका गर्म जल या फिर आपका जीवाणु रहित जल। करेक्ट आंसर क्या होगा, तो करेक्ट आंसर की बात कर लूँ मैं तो ठंडा जल इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट होगा, ठंडा जल is the correct answer.
ब्रुसेला टीकाकरण की शुरुआत होनी चाहिए, तो ब्रुसेला टीकाकरण की शुरुआत कब होनी चाहिए? दो माह की आयु में, छः माह की आयु में, एक सप्ताह की आयु में, एक वर्ष की आयु में। चलेगा, इस टीके के बारे में आपको छः माह की आयु वाला आंसर बिल्कुल सही होगा। अगर आपने option number second, option number B choose किया है तो आपका करेक्ट आंसर होने वाला है। चलेगा, नेक्स्ट देखिए, क्विंटन द्वारा संरक्षण के लिए एक उपकरण है। क्विंटन द्वारा संरक्षण जो आपका संरक्षण के लिए क्या उपकरण है? चले, शराब बनाना, उपयुक्त सभी, अचार बनाना या फिर आपका टिम्बबंदी। क्या आंसर होगा? बिल्कुल आपका शराब बनाना इसका करेक्ट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए ही इसका करेक्ट आंसर होने वाला है। चलेगा, आगे चलते हैं, देखिएगा आम के पुष्प को प्रेरित करने के लिए प्रयोग किया जाने वाला हार्मोन्स है G A three hormones, N N N A A hormones या फिर आपका साइटोकाइनिन या फिर आपका पेक्लोब्यूट्रोजोल। इसका होगा क्या आंसर? चलिए बिल्कुल, अगर आपने ऑप्शन नंबर डी को चूज़ किया है तो आपका करेक्ट आंसर होने वाला है। तो आज हम 25 ही क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। चलिए आज तो मैंने ज़्यादा क्वेश्चन करवा दिया आपको। क्लास कैसी लगी आपको बताना है गाइस, और इनका क्वेश्चनों का रिवीजन जरूर करना है क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पाँच से दस क्वेश्चन आपको रिपीट होते हैं आपके एग्जाम में, और आशा करता हूँ आपको इसका बेनिफिट भी मिलने वाला है। अगर अच्छा लगा होगा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। अगर फर्स्ट टाइम आप लोग वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। चलिए जय हिंद एंड नमस्ते।